नमस्कार आप देख रहे हैं MNS News Life खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेड्लाइन्स पर मिहान पुलिया पर वाहन ने दो पईया चालक को कुछला गंबेर रोग से जकमी युवक की मौन वसुली पतक को धमकाया आईए देखते हैं खबरे अफिस्तार से बेल्दरोडी शेत्र में एक अग्यात वाहन ने दो पईया चालक को कुछल दिया हाथ से में जकमी चालक रामबाबुदास भांडेवाडी निवासी की मौत हो गई घटना 23 अगस्त को रात में हुई पोलिस के अनुसार रामबाबुदास घटना के दिन रात में दो पईया बाहन पर मिहान खुलिया वर्दा रोड से घर की ओर जा रहे थे इस दोरान अग्यात वाहन ने रामबाबुदास की दो पईया को टकर मार दी टकर के बाद रामबाबु डिवाइडर पर जागिरे और उन्हें गंविर चोट लगी उन्हें उपचार के लिए मेडिकल अस्पतार ले जाने पर प्रातमिक जाज में डॉक्टरों ने उन्हें मृत घुशित कर दिया दूसरी खबर जगमी मरीज की उपचार के दोरान मौत हो गई उसने मेडिकल अस्पतार की हिमारत से चलांग लगाई थी मृतक राजा रमेश पटले राहुल गांदी नगर छोपड़ पट्टी निवासी है पेट की बिमारी से वह परिशान था उसे मेवो अस्पताल में भरती कराए गया था उस पर शल्ले करिया हुई थी असहनी अपिडा के चर्दे राजा ने 20 अगस्त को दोपहर में 3 बच कर 30 मिनट पर मेवो अस्पताल की चोथी मंजिल से चलांग लगा दी थी तीसरी खबर नीजी संस्ता के वसुली पतक को धमकाने और महिला अधिकारी से अभधरता कर उससे छेड़ चाड़ करने के मामली में सोंबार को नंदन्वन थाने में आरूपी मा बेटे के खिलाब मामला दर्श किया गया पीडित 42 वर्शय महिला पतसंस्ता में बतोर वसुली अधिकारी है आरूपी इमरान शेख चांद मोहमत और उसकी मा शमिम शेख चांद मोहमत देश पांडेले आउट निवासी है अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर आमने सिंदी लिके और ड़ान प्रेक से लोटने के बाद देखते हैं देश और दुनिया की तमाम कुछ कास कबर धन्यवार देश की राजनीती पर होगी आपकी मुझसे सी दिवार देश की आम जनता जुड़ेगी मेरे साथ हर गली की राजनीती पर होगी हमारी बात आपके नदर सेवक से लेकर सांसत तक से होगी चर्चा जिसमें विकासात मकारिय और उनके द्वरा किया गया प्रशाचार दोनों पहलों पर होगी बात मेरे साथ मेरे प्रोग्राम में आप भी जूड़ सकते हैं मेरे साथ सरकार से सीधी बात दो पहर दो बजे